हाई फ्रेंड्स मैं हूँ अपकी होस्मिता वेलकम टू गानवेज दोस्तों आज का हमारा वीडियो एक विक हाउट्टू वीडियो है बहुत सारे रेसिपीज में हमें मश्रूम्स जानने के जरुरत पड़ी है तो आज के वीडियो में हम जानेंगे मश्रूम्स को साफ करने क सही और आसान तरीका दोस्तों अब हम देखेंगे मश्रूम्स को साफ कैसे किया जाता है मश्रूम्स को साफ करते वग अक्सर हम यह गल्ती करते हैं कि हम मश्रूम्स को पानी के बूल में डुबो की रख देते हैं मश्रूम्स का टेक्स्चर सौफ्ट और स्पॉंजी होता है और वो पानी जल्दी सोख लेता है ऐसे मश्रूम्स जब हम अपने ग्रेवीज में डालते हैं तो वो ग्रेवी में ज्यादा पानी छोड़ते हैं इस वज़े से आपके ग्रेवी में उत्रा स्वाध नहीं आता तो मैं आपको यहाँ पे मश्रूम साफ करने का तरीका बता रही हूँ हम एक किच्छन टीशू पेपर लेंगे आप चाहे तो एक कॉटन का कपड़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं टीशू पेपर को पानी से गिला करेंगे और यह मश्रूम्स के उपर की जो मिट्टी या दाग है वो इस टीशू पेपर से साफ करेंगे कुछ इस तरह से आईए अब हम सारे मश्रूम्स इस तरह से साफ कर लेते हैं मश्रूम्स के मिट्टी हमने साफ कर ली है अब हम यहां लेंगे पानी से भरा एक बूल उसमें हम मिलाएंगे मैदा जी हाँ दोस्तों सही सुना आपने मैंने मैदा ही कहा हम इस पानी में मैदा बिलाएंगे अब हम इस पे डालेंगे यह मश्रूम्स और मश्रूम को इस पानी में हलके हाथ से रगड़ कर दोएंगे मैदे की वज़े से मश्रूम थोड़े और ज़्यादा सफेद हो जाते है मश्रूम को हमने मैदे के पानी से साफ कर लिया है अब हम इसे पानी से धोलेंगे और तुरंट एक छन्नी में निकाल लेंगे मश्रूम्स को हमने धोकर छन्नी में डाल दिया है ताकि इनका एक्स्ट्रा पानी ड्रेन हो जाए आप चाहे तो इसे एक साफ कपड़े से पोच भी सकते हैं देखिए मश्रूम्स कितना अच्छे से साफ हो गया है हमें आशा है आपको आज का हमारा हो टू वीडियो जरू पसंद आया होगा इन मश्रूम्स का इस्तमाल करके कल के एपिसोड में हम बनाएंगे एक बहुत ही लाजवा रेस्ट्राउंस टाई डिश चलिए मैं आपको इसके बारे में बता ही देती हूँ हम बनाने वाले हैं मश्रूम का जो मसाला तो हमारा कल का एपिसोड देखना ना भूले और ऐसे ही इंटरस्टिंग हाउटू वीडियो देखने के लिए हमारी हाउटू प्लेलिस चेक करना ना भूले और साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अभी इस वीडियो के नीचे दियेगे सब्सक्राइब बटन पर ले किजिए और साइड में ये न्याईवेल एकन पर भी गलिक काता भूलिएगा मत हमारे रसीपी के नोटिफिकेशन और चैनल के रगूलेड अपडे रहेंगे, so subscribe now and until next time keep watching, enjoy cooking bye bye